आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही बेहतरीन HOUSE PLAN जिसका 3D PLAN आपके सामने है। इस प्लान से उम्मीद करता हूँ कि काफ़ी लोगों को हेल्प मिलने वाली है और काफ़ी लोगों को हेल्प मिलेगी, इसलिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए जिससे दूसरों की हेल्प हो सके। अगर आपको नक्शे बनवाने हैं तो इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें कि हमारी सर्विसेज फ्री बिल्कुल भी नहीं है, 100% पेड है। और पेड के लिए हमने एक छोटी सी कंडीशन रखी है जिसकी डिटेल आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएगी crazy3drender.com पे। वहाँ पे जाके आप कंडीशन को पूरा पढ़िए, आप उसको एज इट इज़ फॉलो कीजिए और जैसा हमने बोला है कि आप हमें प्लॉट डिटेल प्लस अपनी रिक्वायरमेंट व्हाट्सअप कीजिए। तो चलिए फटाफट से हम शुरू करते हैं इस 3D PLAN का ओवरव्यू कि कहाँ पे क्या-क्या साइजेस हैं, कहाँ पे क्या-क्या मटेरियल हमने यूज़ किए हैं, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। और साइज़ की बात करूँ तो मैं यहाँ पे आपको दो तरीके के साइज़ बताने वाला हूँ। पहला जो है स्क्वायर फीट एरिया और दूसरा है लेंथ और विड्थ। तो चलिए शुरू करते हैं एंट्री से। ये हमारी मेन एंट्रेंस गेट है। यहाँ पे हमें 10 फुट की एंट्रेंस गेट मिल जाती है। यहाँ पे हमने एक छोटा सा रैंप दिया है रोड से पार्किंग में जाने के लिए। इसकी हाइट की अगर मैं बात करूँ तो मिनिमम और मैक्सिमम जो हाइट आप रख सकते हैं 18 से 24 इंच की हाइट रख सकते हैं, यानी 1.5 से 2 फुट। उसके बाद जो है गेट को हाईलाइट करने के लिए हमने दोनों कोनों पे जो है एक दो पिलर डाले हुए हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद आता है हमारा पार्किंग एरिया। तो पार्किंग एरिया एक बार देख लीजिए, यहाँ पे हमने फ्लोरिंग इसकी मोज़ेक या फिर पेविंग टाइल्स आप इसको मान सकते हैं या फिर यूज़ कर सकते हैं। इसकी एरिया की बात करें, जो भी हमारा पेविंग एरिया है ये पूरा आपका कैलकुलेट होगा, प्लस यहाँ पे जो फ्रंट की वॉल है, ये साइड की वॉल, ये भी इसमें काउंट हो जाएगी। तो इसको कैलकुलेट करने के बाद जो है 310 स्क्वायर फीट का एरिया आपका बनता है टोटल। और सिर्फ अगर हम पार्किंग साइज़ की बात करें कि हमारा जो पार्किंग की लेंथ और विड्थ क्या है, अंदर अंदर साइज़ जो है इसकी चौड़ाई 11 फुट 6 इंच है और इसकी जो लंबाई है वो है 19 फुट 9 इंच, जिसमें आपका ये सीढ़ी भी चल रहा है। सीढ़ी एक बार देख लीजिए किस तरीके से चढ़ा रहे हैं। हाँ, एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा कि ये प्लान वास्तु के हिसाब से बिल्कुल भी नहीं है, इसलिए इसमें वास्तु एस्पेक्ट ना करें। उसके बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हम पार्किंग से 3 स्टेप और चढ़ने के बाद हम ग्राउंड लेवल पे आते हैं। 1 2 3 स्टेप चढ़ने के बाद ये हमारा ग्राउंड लेवल है। यहाँ से हमने दो एंट्री पॉइंट दिखाई हुई है। एक हमारा ये गेस्ट कम ड्राइंग रूम हो गया और दूसरा ये हमारा घर का मेन एंट्रेंस हो गया। आप इसको अंदर से भी एंटर कर सकते हैं। यहाँ पे हमने एंटर पॉइंट छोड़ा हुआ है इस तरीके से। तो अब हमारा सेकेंड जो आता है वो हमारा ड्राइंग रूम है। तो ड्राइंग रूम में सिटिंग आप देख लीजिए, हमने यहाँ पे वुडन फ्लोरिंग डाली हुई है, प्लस वॉल पे हमने वॉलपेपर यूज़ किया हुआ है। तो इस तरीके से आप भी यहाँ पे वॉलपेपर यूज़ कर सकते हैं। इसके साइज़ की अगर मैं बात करूँ तो इसका साइज़ जो है 12 बाई 13 फुट 6 इंच का है। इसकी जो चौड़ाई है ये 12 फुट है और इसकी जो लंबाई है वो 13 फुट 6 इंच है। इसका स्क्वायर फीट एरिया जो बनता है वो 190 स्क्वायर फीट बनता है, जिसमें आपका ये जो 9 इंच की वॉल इधर इंक्लूड है 9 इंच की वॉल इधर भी इंक्लूड है, प्लस ये वाली भी, इसमें तीन वॉल्स इंक्लूडेड हैं। तो इस हिसाब से आपका ये बनता है 190 स्क्वायर फीट। इस ड्राइंग रूम के लिए हमने यहाँ पे एक छोटा सा पाउडर रूम जैसा दिया हुआ है, बाथरूम, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे अपने इधर घर के लॉबी एरिया की। तो लॉबी एरिया काफ़ी बड़ा है। तो लॉबी एरिया जो बनता है वो आपका 350 स्क्वायर फीट बनता है टोटल। अब ये इसमें क्या-क्या इंक्लूड है वो देख लीजिए। जो भी हमारा ये जो वाइट फ्लोरिंग इंक्लूडेड है, ये white flooring in the sense की ये आपके सीटिंग वाले एरिया पूरा, प्लस डाइनिंग वाला एरिया पूरा, और ये किचन वाला एरिया पूरा इंक्लूड है इसमें। तो ये आपका 350 स्क्वायर फीट बनता है। अगर हम इस ड्राइंग रूम की चौड़ाई की बात करें, एंट्री वॉल से लेके इस वॉल तक आपका 15 फुट चौड़ा होता है ये पूरा। और लंबाई अगर हम बात करें, ये हमारी जो है किचन की वॉल है, यहाँ से लेके लंबाई आपको यहाँ तक 21 फुट पड़ेगी। उसके बाद जो है ये देखिए एक छोटा सा यहाँ पे कट बन रहा है। ये एक्चुअली में क्या है कि ये हमारा ओटीएस है। ओटीएस में हमने एक यहाँ पे वॉश बेसिन दिया हुआ है। इस ओटीएस से थोड़ा सा ड्राइंग रूम को वेंटिलेशन मिल सकता है और इस बाथरूम को भी मिल जाएगा, इन दोनों बाथरूम को। तो इस हिसाब से इसको प्लान किया गया है। उसके बाद हम एक बार देख लेते हैं कि इसका ओवरव्यू क्या है किचन का। तो किचन हमारी ओपन किचन है। यहाँ पे किचन में दोनों साइड से विंडो है, यहाँ पे फ्रिज है, यहाँ पे कुकटॉप आप रख सकते हैं, यहाँ पे आप सिंक रख सकते हैं। तो इस तरीके से आप प्लानिंग कर सकते हैं या फिर अपने प्लान में कुछ मॉडिफिकेशन भी कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सिक्स सीटर डाइनिंग टेबल मिल जाता है, प्लस यहाँ पे आपको एलसीडी पॉइंट मिल जाता है, प्लस घर के लोगों के लिए यहाँ पे छोटा सा एक लिविंग एरिया मिल जाता है। यहाँ पे एल टाइप का सोफ़ा आप आराम से लगा के बैठ सकते हैं या फिर कुछ भी कर सकते हैं। उसके बाद आता है हमारा स्टडी रूम। तो स्टडी रूम का जो एरिया है काफ़ी छोटा है, ये आपका 105 स्क्वायर फीट है। इसका जो ओवरऑल एरिया है वो है आपका 105 और इसकी साइज़ की बात करें तो इसका 9 फुट 9 इंच बाय 9 फुट का साइज़ है। यहाँ पे आपको देख रहे हैं, यहाँ पे स्टडी ये टेबल हमने लगाई हुई है, प्लस ये चेयर्स हैं और यहाँ पे हमने बुक सेल्फ लगाए हुए हैं।
तो इस तरीके से इसकी अरेंजमेंट है। प्लस इसको हमने बाहर से भी एंट्रेंस दिया हुआ है, क्योंकि ये एक टीचर का घर है तो यहाँ पे स्टडी के लिए जो है बाहर से भी स्टूडेंट आया करते हैं ट्यूशन के लिए तो उसके लिए हमने ये बाहर से एंट्री एक दी हुई है। उसके बाद हम बात करते हैं बेडरूम टू की। तो बेडरूम टू का जो साइज़ है वो आपका बनता है ग्यारह बाई तेरह का, जिसका स्क्वायर फीट एरिया अगर हम मान के चलें कि इसका स्क्वायर फीट एरिया कितना बनता है तो ये आपका 155 के आसपास आपका एरिया निकल के आएगा। इसमें हमने वुडन फ्लोरिंग रखी है, प्लस बैक वॉल पे हमने अलग टाइप टाइप का वॉलपेपर यूज़ किया हुआ है, प्लस इस साइड में हमने टेक्सचर पेंट का यूज़ किया हुआ है। इस तरीके से आप सामने वाले वॉल पे भी कर सकते हैं। उसके बाद जो है इसमें एक अटैच बाथरूम कम ड्रेस भी है। इसका साइज़ अगर मैं बात करूं तो 80 स्क्वायर फीट इसका एरिया बनता है और साइज़ आपका बनता है ग्यारह फुट इसकी पूरी जो है ये चौड़ाई है और इसकी लेंथ है वो है पाँच फुट नौ इंच। तो इस हिसाब से हमने इसको लिया हुआ है। उसके बाद हम आते हैं मास्टर बेडरूम में। तो मास्टर बेडरूम का साइज़ काफ़ी बड़ा है, इसका एरिया निकल के आता है 180 स्क्वायर फीट। और अगर इसकी अंदर अंदर की साइज़ की बात करें तो अंदर अंदर का साइज़ जो है ग्यारह बाई चौदह का बनता है टोटल, जो काफ़ी बड़ा साइज़ है। और यहाँ पे हमने दो अलग अलग टाइप के वॉलपेपर्स यूज़ किए हैं। वुडन फ्लोरिंग है, प्लस इसमें भी आपका अटैच बाथरूम प्लस छोटा सा ड्रेस मिल जाता है। इस पूरे बाथरूम का साइज़ की अगर मैं बात करूं, मतलब इसकी अगर मैं ये पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक लेंथ लेता हूँ तो ये आपका पंद्रह फुट बनता है टोटल, और इसकी जो चौड़ाई बनेगी वो सात फुट बनेगी। और हमने पीछे वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे हमने एक छोटा सा ओटीएस क्रिएट किया हुआ है, जिसकी साइज़ की अगर मैं बात करूँ तो साइज़ जो है इसकी चौड़ाई बन के आती है चार फुट छः इंच और इसकी लंबाई है वो टोटल आपको जितने भी मिले यहाँ तक आप रख सकते हैं, अप्रॉक्सीमेट साढ़े तेरह फुट के आसपास मिलेगा, वो आप पूरा रख सकते हैं। तो ये था हमारा एक overall interior plan plus sizes के हिसाब से। प्लस हम इसका एक बार लेआउट देख लेते हैं कि एक्चुअल में हमारा ये प्लॉट साइज किस तरीके से बन के आ रहा है। ये हमारे प्लॉट का लेआउट प्लान है जिसके बारे में हम अभी डिस्कस कर रहे थे। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं इसका साइज़ कि इसका साइज़ हमने क्या लिया हुआ है। इसकी जो प्लॉट की चौड़ाई है वो 45 फुट है और इसकी जो लंबाई हमने ली हुई है 35 फुट ली है।
और इसका जो स्क्वायर फीट एरिया बनता है 1575 स्क्वायर फीट एरिया बनता है। ये प्लॉट दो साइड से ओपन है, यानी कि जैसा कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पे 20 फुट की रोड है और यहाँ पे 25 फुट की रोड है, जिसको हमने फेसिंग के तौर पे यूज़ किया हुआ है। हमने फेसिंग इसलिए यूज़ किया क्योंकि यहाँ पे चौड़ा रोड है, प्लस यहाँ पे हमने डायरेक्शन इसलिए मेंशन नहीं किया क्योंकि ये प्लान जो है वास्तु के हिसाब से बिल्कुल भी नहीं है, इसलिए इसमें वास्तु एस्पेक्ट ना करें। और यहाँ पे हम आपको काफ़ी सारी चीज़ें दिखाते हैं, जैसा कि आपका three plan, 2D plan आपको अभी दिखा रहे हैं जो, प्लस इसकी कॉस्टिंग जो हम आपको बताने वाले हैं। अगर हम GROUND FLOOR की कॉस्टिंग की बात करें तो इसकी जो कॉस्टिंग आएगी आपको 18 से 20 लाख आएगी। अगर इतना आपके पास बजट है तो आप इस नक्शे पे अपना घर बनवा सकते हैं। प्लस अब कई लोगों के दिमाग में ये क्वेश्चन चल रहा होगा कि अब इसमें इंक्लूड क्या-क्या है। तो इसमें जो इंक्लूड है, सबसे पहले जो है नॉर्मल जो है सैनिटरी फिटिंग है, प्लम्बिंग, और उसके बाद आपका इलेक्ट्रिकल फिटिंग होता है वो होगा। उसके बाद जो फिनिशिंग आइटम्स होती हैं, जैसे कि हमारा वॉल पे क्या लगना है, वॉलपेपर, पेंट, वो सारी चीज़ें आप लगा सकते हैं। प्लस फ्लोरिंग की बात करें तो फ्लोर में जो है क्या आप टाइल लगाएँगे, नॉर्मली जो वेट्रीफाइड टाइल्स आती हैं मार्केट में, वो उसकी जो कॉस्ट होती है उससे आप डबल रेंज की कोई भी टाइल्स या फिर पत्थर आप यूज़ कर सकते हैं। तो इतना आपका इस कॉस्ट में इंक्लूड है। उसके बाद अगर फर्नीचर आप देखने जाते हैं तो फर्नीचर का कॉस्ट आपके बजट के हिसाब से आप रख सकते हैं। अगर आपका लो बजट है तो लो रखिए, अगर हाई बजट है तो हाई रखिए। फर्नीचर का इसमें इंक्लूड नहीं है, इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से काफ़ी लोगों को हेल्प मिलने वाली है, इसलिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।